नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं FanCode Oman T twenty league के आज के पहले मुकाबले के बारे में, जो खेला जाना है KHW और BOB दोनों ही टीमों के बीच में। तो दोस्तों टीम के कॉम्बिनेशन को सेट करने से पहले बात करते हैं दोनों ही टीमों के अब तक के टूर्नामेंट सफर के बारे में। सबसे पहले यदि बात करें KHW के बारे में तो छः मुकाबले इन्होंने इस टूर्नामेंट में खेले हैं, तीन मुकाबले जीते हैं और तीन मुकाबले में इन्हें हार मिली है। वहीं अगर बात करें BOB के बारे में तो पांच मुकाबले इन्होंने खेले हैं, एक मुकाबला जीता है और चार मुकाबलों में दोस्तों इन्हें हार मिली है। निश्चित तौर पर दोस्तों आज के मुकाबले में KHW का पलड़ा भारी रहने वाला है। दोस्तों दोनों ही टीमें किसी प्रकार से अभी तक हेड टू हेड यानी कि आमने सामने नहीं भिड़ी हैं। लेकिन बात करें दोस्तों हम ग्राउंड रिकॉर्ड के बारे में तो अभी तक दोस्तों इस पिच पर बाईस मुकाबले खेले जा चुके हैं जो कि इसी टूर्नामेंट के रहे हैं। दोस्तों पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने सात मुकाबलों को जीता है, वहीं दोस्तों बाद में यानी कि चेस करने वाली टीम ने ऐसे में पंद्रह मुकाबलों को जीता है। तो निश्चित तौर पर दोस्तों आज एक बार फिर कप्तान टॉस जीतने के बाद फील्डिंग का फैसला लेने वाले हैं। दोस्तों यदि बात करें फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर के बारे में तो बाईस मुकाबलों की हम बात करें तो यहाँ पर स्कोर एक सौ इक्यावन का रहा है। वहीं अगर बात करें पिछले पांच मुकाबलों के बारे में तो ये स्कोर एक सौ इकसठ पर पहुंच गया है। तो निश्चित तौर पर दोस्तों पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम का आज के मुकाबले में स्कोर डेढ़ सौ से लेकर एक सौ साठ के बीच में रहने वाला है। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों हम विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ, देखने वाले हैं किस प्रकार के प्लेयर्स को हम अपनी टीम में यहाँ से शामिल करने वाले हैं और किस प्रकार के प्लेयर्स को ड्रॉप करने वाले हैं। दोस्तों आप बने रहिए आप हमारे साथ वीडियो के अंत तक, और यदि आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट कर कर जरूर बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है। वहीं यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें, इसके बाद दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। TELEGRAM CHANNEL से यदि आप नहीं जुड़े हैं तो TELEGRAM CHANNEL पर आप जरूर आ जाइएगा, क्योंकि दोस्तों आफ्टर टॉस जो भी इन्फॉर्मेशन आती है वो हम TELEGRAM CHANNEL पर ही आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ग्रैंड लीग और हेड टू हेड लीग की टीम में भी हम यहीं पर आपके लिए देते हैं। कोई नया प्लेयर टीम में शामिल होता है दोस्तों तो इसकी जानकारी भी हम TELEGRAM CHANNEL पर ही देते हैं। दोस्तों बस आप जुड़े रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। अब शुरुआत करते हैं अपन विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ में। सबसे पहले बात कर रहे हैं अपन अब्दुल रऊफ के बारे में। तिरानवे परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि लगातार दोस्तों अपनी टीम के लिए ये प्लेयर ओपन कर रहा है और पहले मुकाबले में इक्यावन, इसके बाद एक दोस्तों इसके बाद अठहत्तर रन की शानदार पारी इन्होंने खेली है। हालांकि अगले ही मुकाबले में जीरो पर आउट हुए, लेकिन पिछले मुकाबले में पच्चीस रन की पारी खेली है। पांच मुकाबले में से तीन मुकाबले तीन पारियां बड़ी खेल चुके हैं। और सबसे अच्छी बात दोस्तों ये है कि टीम के लिए ओपन कर रहे हैं, तो ऐसे में दोस्तों हम भी इन्हें अपनी टीम में जरूर शामिल करने वाले हैं, चाहे दोस्तों हम कोई सी भी लीग खेल रहे हों।
वहीं अगर बात करें दोस्तों अपन करुथा पांडियन के बारे में, तो ये प्लेयर ऐसा है तीन ही मुकाबले इन्होंने खेले हैं। टीम ने छः मुकाबले खेले हैं, इन्होंने तीन खेले हैं। शुरुआत के तीन मुकाबले नहीं खेले हैं, लेकिन बाद के तीन मुकाबले खेले हैं। तो ऐसे में दोस्तों दो मुकाबलों में सातवें नंबर पर बैटिंग की है और लास्ट मुकाबले में आठवें नंबर पर बैटिंग करने आए हैं। हालांकि दोस्तों थोड़े थोड़े बल्ले से रन जरूर निकले हैं, लेकिन बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, तो निश्चित तौर पर दोस्तों हम इन्हें अपनी टीम से ड्रॉप करने वाले हैं। दोस्तों अब बात करने वाले हैं बल्लेबाजी सेक्शन पर। पहला नाम दिखने वाला है आपको जिशान सिद्दीकी का। दोस्तों काफ़ी बड़ा नाम है और बात करें तो अभी तक अपनी टीम के लिए लगातार ये प्लेयर ओपन कर रहा है। छह मुकाबले इनके द्वारा खेले गए हैं। पहले मुकाबले में सत्तावन, दूसरे मुकाबले में अट्ठाईस रन की पारी खेली, इसके बाद उनचालीस, चालीस रन की पारी इनके बल्ले से निकली है। और दोस्तों इसके बाद बात करें तो बीस रन की पारी भी निकली है, लेकिन लास्ट मुकाबले में इनका स्कोर काफ़ी कम रहा, एक रन पर ये आउट हो गए हैं। लेकिन अच्छी बात यह रही दोस्तों कि इस मुकाबले में इन्होंने तीन ओवर फेंके और एक विकेट निकालकर टीम के लिए दिया है। यानी देखा जाए पॉइंट के लिहाज से दोस्तों हर मैच में आपके लिए शानदार पॉइंट इस प्लेयर ने दिए हैं, तो निश्चित तौर पर आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। चूंकि दोस्तों प्लेयर ओपन कर रहा है तो ऐसे में आप इन्हें ग्रैंड लीग का कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि यदि बॉलिंग करता है और एक आध विकेट निकालता है तो ये दोस्तों आपके लिए शानदार पिक रहने वाला है। दोस्तों बात करने वाले हैं सीन नोवाक के बारे में। दोस्तों ये ऐसा प्लेयर है जो आपको छठवें और सातवें नंबर पर लगातार बैटिंग करता हुआ दिखने वाला है। कुछ मुकाबलों में दोस्तों इन्होंने पांचवें नंबर पर भी बैटिंग की है, लेकिन अच्छी बात यह है दोस्तों किसी भी नंबर पर आकर ये आपके लिए रन कर रहे हैं। और रनों के बारे में यदि बात करें दोस्तों, पहले मुकाबले में जीरो, इसके बाद चवालीस, छब्बीस और पाँच रन की पारी खेली है। और दोस्तों इसके अलावा लास्ट के दो मुकाबलों की बात करें तो चवालीस और पैंतीस रन की पारी इनके बल्ले से निकली है। तो निश्चित तौर पर दोस्तों आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि छः मुकाबलों में सिर्फ दो मुकाबले में रन नहीं किए हैं, बाकी चारों के चार मुकाबलों में शानदार परफॉर्मेंस इनके द्वारा किया गया है। वहीं अगर बात कर रहे हैं दोस्तों अपन सैयद आमिर अली के बारे में, तो ये प्लेयर ऐसा है दोस्तों, ये आपको पांचवें और छठवें नंबर पर बैटिंग करता हुआ दिखने वाला है। दोस्तों सत्रह रन पहले मुकाबले में बनाए हैं, इसके बाद पच्चीस रन की पारी खेली है। वहीं दोस्तों अगले मुकाबले में तेरह रन इन्होंने बनाए हैं। दोस्तों इसके अलावा बात करें तो दस, छत्तीस और लास्ट मुकाबले में इन्होंने बैटिंग नहीं की है। लेकिन अच्छी बात दोस्तों ये है कि लास्ट मुकाबले में चार ओवर फेंकने के साथ एक विकेट टीम के लिए निकाला था, इससे पहले चार ओवर फेंके हैं और कोई विकेट निकाल कर नहीं दिया है। यानी दोस्तों ये प्लेयर ऐसा है जो आपको पार्ट टाइम बॉलिंग करता हुआ दिखने वाला है। हालांकि अभी तक छह मुकाबलों में विकेट एक ही निकाल पाया है, जो कि पिछले मुकाबले में निकाल कर दिया है। दोस्तों ये प्लेयर आपको ग्रैंड लीग में काम आ सकता है, जिसे आप डिफरेंट पिक के तौर पर आसानी से ट्राई कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे अपन अदनान शुलेरी के बारे में, तो ये प्लेयर ऐसा है अठासी परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। लगातार दोस्तों तीन ही मुकाबले इन्होंने अभी तक खेले हैं। दोस्तों शुरुआत के मुकाबलों में टीम ने इनको ड्रॉप किया है और लगातार दोस्तों पहले मुकाबले में चौथे, इसके बाद लगातार नंबर तीन पर बैटिंग कर रहे हैं। पहले मुकाबले में चालीस, इसके बाद साठ और इसके बाद बाईस रन की पारी खेली है। तो निश्चित तौर पर दोस्तों आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। चूंकि दोस्तों टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी कर रहे हैं तो ऐसे में आप इन्हें ग्रैंड लीग का कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। अब आ गए हैं दोस्तों हम ऑलराउंडर सेक्शन पर। सबसे पहले बात करेंगे अजय लाल चीता के बारे में। तो ये प्लेयर ऐसा है दोस्तों, शुरुआत के दो मुकाबलों में ओपन किया, इसके बाद दोस्तों नंबर तीन पर दो मुकाबलों में बैटिंग की है और लास्ट मुकाबले में छठवें नंबर पर बैटिंग की है। लेकिन आने वाले मुकाबलों में दोस्तों ओपन और फर्स्ट डाउन ही ये आपको करते हुए देखने वाले हैं। रनों की बात करें तो पहले मुकाबले में बारह, दूसरे मुकाबले में पैंतालीस, तीसरे मुकाबले में हालांकि पहली ही बॉल पर ये आउट हो गए थे। वहीं अगर बात करें दोस्तों बयालीस रन की पारी अगले मुकाबले में आई है और सात छठवें नंबर पर उतरकर सात रन की पारी इनके बल्ले से निकली है। दोस्तों अभी तक बॉलिंग करते हुए पांच विकेट अपनी टीम के लिए निकाल चुके हैं और हर मैच में आपको चार ओवर ये कंप्लीट कर कर देने वाले हैं। पिछले मुकाबले की बात करें तो मात्र तीन ओवर फेंके हैं, लेकिन इससे पहले लगातार दोस्तों चार ओवर इन्होंने कंप्लीट किए हैं और ऐसे में पाँच विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं। यानी देखा जाए दोस्तों ये प्लेयर हेड टू हेड के लिहाज से आप आसानी से वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। वहीं ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन ट्राई करना बिल्कुल ना भूलें। वहीं अगर आप बात करें दोस्तों अपन मज़ाहिर रज़ा के बारे में तो ये दोस्तों प्रॉपर गेंदबाज हैं, बल्लेबाज नहीं हैं। बात करें बॉलिंग की तो दोस्तों अभी तक इनके द्वारा खेले गए छः मुकाबलों में ग्यारह विकेट टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। पिछले मुकाबले में हालांकि इनको विकेट नहीं मिला है, तीन ओवर फेंके थे, लेकिन इससे पहले लगातार पाँच मुकाबलों में चार चार ओवर इन्होंने फेंके हैं और ऐसे में दोस्तों पहले मुकाबले में तीन, दूसरे मुकाबले में तीन और तीसरे मुकाबले में तीन विकेट निकाले थे। वहीं चौथे मुकाबले में दो और दोस्तों पिछले दो मुकाबलों में इनको विकेट नहीं मिले हैं। दोस्तों हंड्रेड परसेंट आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं और ग्रैंड लीग में जरूर आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करें, क्योंकि पिछले दो मुकाबलों में विकेट नहीं मिले हैं, लेकिन उससे पहले शानदार बॉलिंग इन्होंने की है। निश्चित तौर पर आपको ये फायदा दिलाने वाले हैं। अब बात करेंगे दोस्तों मोहम्मद के बारे में, तो ये ऐसा प्लेयर है जो आपको लगातार पांचवें नंबर पर बीओबी की तरफ से खेलता हुआ दिखने वाला है। दोस्तों पहले मुकाबले में तेरह, इसके बाद पंद्रह, तीन, दस और एक रन की पारी खेली है। यानी यहाँ से देखा दोस्तों तो बैटिंग में इतना कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन बॉलिंग की बात करें तो दोस्तों पांच मुकाबलों में सात विकेट ये अपनी टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं और पिछले ही मुकाबले में दो विकेट निकाल कर दिए थे। उससे पहले हालांकि विकेट नहीं मिला है, लेकिन उससे पहले दोस्तों लगातार ये विकेट निकाल कर टीम के लिए दे रहे हैं और पहले मुकाबले में तीन विकेट निकाल कर इन्होंने दिए हैं। तो निश्चित तौर पर आप इन्हें अपनी टीम में बॉलिंग लिहाज से शामिल कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करने वाले हैं अपन आमिर कलीम के बारे में। तो दोस्तों ये प्लेयर ऐसा है इक्यानवे परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। टीम के लिए दोस्तों शुरुआत के दो मुकाबले इनके ऐसे रहे थे जो इन्होंने चौथे नंबर पर बैटिंग की थी। बाकी दोस्तों इसके अलावा लगातार नंबर एक पर ये बैटिंग कर रहे हैं और छब्बीस रन पहले मुकाबले में थे। इसके बाद दोस्तों सत्रह रन बनाए हैं, इसके बाद छप्पन रन की शानदार पारी खेली है। इसके बाद बारह, चालीस और लास्ट मुकाबले में सिक्सटी सेवन रन इनके बल्ले से निकले हैं। निश्चित तौर पर यह प्लेयर ऐसा है जिसे आप कैप्टन और वाइस कैप्टन आसानी से head to head small league और ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों चार ओवर ये आपको कंप्लीट भी कर कर देने वाले हैं और पिछले ही मुकाबले में दो विकेट निकाले थे। इससे पहले हालांकि विकेट नहीं मिला है, लेकिन इससे पहले दो, एक, जीरो और एक विकेट निकालकर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा पॉइंट टीम को दिए हैं। तो निश्चित तौर पर ये प्लेयर को आप आसानी से कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करने वाले हैं अपन हेड टू हेड के अलावा ग्रैंड लीग के प्लेयर के बारे में जो जिसका नाम है दोस्तों पृथ्वी माची, ये ऐसा प्लेयर है जिसे आप डिफरेंट पिक के तौर पर टीम में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों अभी तक इनका बल्ला एकदम खामोश रहा है, लेकिन टीम के लिए ये लगातार ओपन कर रहे हैं। दोस्तों रनों की सबसे पहले बात करें तो इनके बल्ले से ज़्यादा रन नहीं है। लास्ट मुकाबले में ही चौंतीस रन निकले हैं, लेकिन आपको बता दें टूर्नामेंट से पहले ये सत्रह मुकाबलों में पाँच सौ पचहत्तर रन बना चुके हैं। यानी ये प्लेयर ऐसा है जिसे आप डिफरेंट पिक के तौर पर ट्राई कर सकते हैं और दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये प्लेयर आपको दो ओवर भी कर कर देने वाला है। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे हेड टू हेड में नहीं करना है, ग्रैंड लीग में आप इन्हें डिफरेंट पिक के तौर पर ट्राई कर सकते हैं। अब बात करने वाले हैं बॉलिंग डिपार्टमेंट की। दोस्तों बिलाल शाह को आप अपनी टीम में जरूर शामिल करें, क्योंकि छह मुकाबले खेलने के बाद सात विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं। दोस्तों माफ़ करें, पाँच मैच खेलने के बाद सात विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिए हैं और पिछले ही मुकाबले में दो विकेट निकाल कर दिए थे। उससे पहले हालांकि विकेट नहीं मिले हैं, लेकिन उससे पहले दो, एक और दो विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं। सबसे अच्छी बात दोस्तों चार ओवर ये आपको कंप्लीट फेंक कर देने वाले हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों फवाद अली के बारे में, तो पाँच मुकाबले खेलने के बाद छः विकेट ये अपनी टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। पिछले मुकाबले में चौदह रन की पारी भी खेली थी, लेकिन दोस्तों वो पारी इन्होंने आठवें नंबर पर आकर खेली थी। लास्ट मुकाबले में बात करें तो एक एक विकेट निकाला था, उससे पहले दो विकेट निकाले हैं। उससे पहले सिर्फ एक मुकाबले में इनको विकेट नहीं मिला है। बाकी दोस्तों हर मुकाबले में अपनी टीम के लिए इन्होंने विकेट निकाल कर दिए हैं। छः विकेट अपनी टीम के लिए अभी तक ये निकाल चुके हैं। अकील जावेद की यदि बात करें दोस्तों ये प्लेयर ऐसा है, शुरुआत के तीन मुकाबलों में टीम ने इनको ड्रॉप किया और दोस्तों इसके बाद आए तो तीन मैच तीन ओवर फेंकने के बाद दो विकेट, फिर दोस्तों चार ओवर फेंके एक विकेट और लास्ट मुकाबले में दो ओवर फेंके हैं। तो हेड टू हेड लिहाज से आप इनको दोस्तों टीम से ड्रॉप कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें दानिश मोहम्मद के बारे में तो ये आपको चौथे नंबर पर दोस्तों बल्लेबाजी भी करते हुए दिखने वाले हैं। हालांकि रन ज़्यादा नहीं है, पहले मुकाबले में उन्नीस, इसके बाद छः और इसके बाद चौबीस रन की पारी आई है और पिछले तीन मुकाबलों में दोस्तों एक, एक और पाँच रन बने हैं। लेकिन बॉलिंग की बात करें तो अभी तक दोस्तों छः विकेट निकाल कर ये अभी तक अपनी टीम के लिए दे चुके हैं। तो निश्चित तौर पर ऐसे में आप हेड टू हेड टीम में इन्हें शामिल कर सकते हैं। दोस्तों पिछली प्लेइंग इलेवन के हिसाब से हमने आपके लिए टीम तैयार किया है, जिसका कैप्टन दोस्तों कलीम और वाइस कैप्टन लाल चीता हमने रखा है। बॉलर्स के रूप में दोस्तों बिलाल शाह, दोस्तों बिलाल शाह के बाद फवाद अली और दानिश मोहम्मद को हमने अपनी टीम में ट्राई किया है। वहीं दोस्तों सिद्दीकी नोवाक और आमिर अली को हमने अपनी टीम में रखा है। विकेट कीपर रौफ के साथ गए हैं। इस तरह की टीम आप तैयार कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट कर कर जरूर बताएं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, TELEGRAM CHANNEL जुड़ना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।